आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में लीस्ट काउंट दे रखा है stop watch का वन बाई फाइव सेकेंड और ट्वेंटी ऑसिलेशन कराए हैं एक pendulum से और उसका टाइम पीरियड मेजर कर रखा है उसी stop watch से जो कि ट्वेंटी फाइव सेकेंड अपना आता है। तो उस केस में अपने से maximum percentage error in this measurement पूछा है। तो ट्वेंटी ऑसिलेशन वो pendulum ट्वेंटी फाइव सेकेंड में कवर करता है और इस दौरान जो मैक्सिमम एरर होने की गुंजाइश है वो वन बाई फाइव सेकेंड की है। इससे ज़्यादा एरर तो हो नहीं सकता क्योंकि लीस्ट काउंट ही वन बाई फाइव सेकेंड है। तो अगर एक ऑसिलेशन के लिए एरर अपन निकालें तो वो हो जाएगा one by five by twenty, this is error per oscillation. और एक ऑसिलेशन का अगर टाइम पीरियड निकाले वो हो जाएगा twenty five total time taken by number of oscillation twenty. तो अपना परसेंटेज एरर आ गया per oscillation delta T by T into hundred. तो डेल्टा टी हो जाएगा अपना one by five into twenty by twenty five by twenty into hundred. तो ये बेसिकली आता है अपना ज़ीरो पॉइंट एट परसेंट। तो ऑप्शन सी अपना उस केस में आंसर हो जाता है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।